विश्व के सारे लोग करे जो साथ में मिलकर प्रार्थना सब का मंगल होगा तब सब का मंगल होगा तब पढ़ेगी विश्व की चेतना तो क्या कभी हम अंतिम खुशी तक नहीं पहुँच पाएंगे क्या कोई अंतिम खुशी है भी और वो पाई भी तो तुरंत पा सकते है क्या सभी को शुभेच्छा हैपी थाट्स तेज ग्यान फाउंडेशन द्वारा आयोजित ध्यान प्रार्थना पीज बूने के लिए आप सब का स्वागत करते हैं रोज हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं ताकि हम खुद भी स्वस्त रह पाएं और जो बीमार हैं उन्हें भी हम अपनी प्रार्थना का बल पहुचा पाएं तो आईए ग्रहनशील रहते हैं और इस प्रार्थना का लाब लेते हैं सभी आँखें बंदे करें हे परमचेतना सभी ताल मेल में आ जाएं सभी शुरिय सत्ता के ताल मेल में अपने तोलू मन पर विजय प्राप्त करें तोलू मन पर विजय पापपुण्य पर विजय है लावहानी पर विजय है दुख सुख पर विजय है सम्मान अप्मान पर विजय है सभी सहर्ज मन के साथ जो सशक्ति मन है जिसकी शक्ति विश्व के सभी मनों से जुड़कर दिविय जोजना के कार्य कर सकती है दिवैनली डिजाइन जो प्रोग्राम है हर मनश्य में काम करे जैसे हर जीव में काम कर रहा है हर जानवर हर पोदा अपने डिवाइन प्रोग्रामिंग के अनुसार खुल रहा है खिल रहा है मनश्य भी इसी के साथ ताल मेल में आ जाए प्रेम आनंद मौन में खुले खिले और सभी को प्रेम आनंद बाटे सभी अपनी शक्तियों को पहचाने जब इनसान अपनी शक्तियों को जान जाता है तब दूसरों से छिनने का कार्य नहीं करता दूसरों से इर्शा करके खुद को दुख नहीं पहुँचाता इर्शा द्वेश गिर्णा से बीमारियों को आकरशित नहीं करता ये परमात्मा हर मनिश्य से नफरत द्वेश गिर्णा डर समाप्थ हो जाए ताकि सारी बीमारियां समाप्थ हो जाएं सभी सहज मन के साथ आहार ग्रण करें बूजन खाएं जिससे सवी सवस्त रहें तोलू मन के अनुसार खाया गया अन्न बिमार करता है स्वाद में अस्वाद में अटका तोलू मन स्वास्त से दूर जाता है सभी की दिशा युक्त बुद्धी विवेक चेतना पूरी समझ के साथ काम करे ताके तोलु मन पर जीत आसानी से मिल पाए ऐसा संसार जहां तोलु मन का रोल समाप्त हुआ है उच्चतम विक्सित समाज है सभी सहज सशक्ति मन के साथ एक दूसरे को मदद करें क्योंकि उर्जा भरपूर है इनर्जी की कमी नहीं है सभी को मदद करने के बाद भी आपकी उर्जा बरकरार है आप सभी के लिए प्रार्थना करें जो भी मनिश्य स्वस्त हुआ है वह प्रार्थना करें औरों के लिए प्रार्थना करें सभी को अपने तप का बल परदान करें सभी को आपके स्वास्त का लाब मिले सभी को आपके तप का लाब मिले सभी के लिए की गई प्रार्थना आपका स्वास्त बढ़ाती है सहर्ज मन की शक्ती बढ़ाती है तोलू मन का रोल समाप करती है इसलिए दिल से प्रार्थना करें अपने शब्दों में प्रार्थना करें विश्व की सारे लोगों पर शुब्र प्रकाश इस तरह फैल जाए कि तोलू मन समाप्त हो जाए कलू मन पिघल जाए रहे किवल सहर्ज मन दिशा युक्त बुद्धी शुद्ध इंदरियां निर्मल मन स्वस्त शरीर प्रार्थना चलती रहे अन्त में अपने तब का बल अर्जित किया है आपने ध्यान से प्रार्थना से समझ से वह अर्जित बल सब को लाब दे इस शुद्ध भाव से तपरपण करें सभी दीरी दीरी आंके खुलें आईए सब क्रहनशील होते हैं एक चेतना संदेश सुनने के लिए प्यारे सत्यके खोजियों अब सब को शुद्ध इच्छा हैवी थाउट्स हर खुशी प्राप्त करने के बाद इनसान सोचता है इससे भी बड़ी खुशी हो सकती थी जब मिली नहीं थी लग रहा था यही मिल जाए तो बस विद्यारती कहता है एक्जाम्स कत्म हो जाए बस फिर खुशी ही खुशी है प्रोमोशन मिल जाए लॉट्री लग जाए लड़की की शाती हो जाए सिर्फ यह हो जाए तो फिर खुशी ही खुशी है मगर वह हो जाने के बाद कुछ और उससे आगे है ऐसा आभास होता है शहर में जब समाहरो हुआ इस बात का के शहर के सबसे बुड़े इंसान को बुलाया गया उसका सम्मान करने के लिए और वो लेट पहुंचा लेट आने का कारण पुछा गया तो उसने कहा दरसल अचनक पिताजी की तविद खराब हो गई थी तब पता चला उसके आगे भी कोई और है लगा यही सबसे बुड़ा है और उसका पिताजी भी है तो क्या कभी हम अंतिम खुशी तक नहीं पहुँच पाएंगे कै कोई अंतिम खुशी है भी और वो पाएं भी तो तुरंत पा सकते है क्या आज का विशे है तुरंत खुशी कैसे पाएं इंसाम चार तरह की खुशियों में उल्जा हुआ है जिससे उसे बाहर आना है नार्थ, साउथ, इस्ट, वेस्ट, उत्तर, दक्षन, पूरप, पस्च्चन यह चार खुशियां है और इन चारों के बीच में उसे पहुँचना है केंडर पर पहुँचना है, सेंटर पर पहुँचना है उत्तर दिशा में है उत्तेजना वाली खुशी एक्साइटमेंट, जब एक्साइटमेंट होती है और हरे को अलग-अलग बातों से उत्तेजना होती है कुछ लोगों के लिए न्यूस पेपर पढ़ना सबसे बड़ी उत्तेजना है सुबर न्यूस पढ़ा, न्यूस का अर्थ ही क्या? न्यूस यानि नॉर्थ, इस्ट, वेस्ट, सॉथ तो उत्तर की तरफ है उत्तेजना वाली खुशी एक ऐसा न्यूस वो उसको एक्साइट करता है ऐसा हुआ आज पॉलिटिक्स में ऐसा हुआ, शेहर में ऐसा हुआ एक बोड़ी इंसान का सन्मान किया कि लेट पहुंचा है कोई तो न्यूस हो जो एक्साइट करें, उत्तेजना दें नया साल एक्साइटमेंट है दिवाली आ रही है, एक्साइटमेंट है पहली तरह कि खुशी में लोग उत्तेजना में उलचते है और हरें की उत्तेजना अलग है कोई रिस कोर्स में जाकर ही वो उत्तेजना महसूश करता है अगर नहीं गया दो दिन तो बहुत बोर महसुश होता है कि उत्तेजना का दुसरा पहली क्या है? बोर्डम पिर एक नया तो फिर एकसाइटमेट होगी भी उत्तेजना के लिए उत्तिजना अलग है मर वो जानते नहीं इस उत्तिजना की वज़े से वो बहुत बड़ी कीमत दे रहे हैं क्योंकि हमारे nervous system को आदत पढ़ते जाती है और वो आदत पढ़ गई तो बिना excitement के इंसान जीनी पाता है सुसाई तक कर लेता है कि जीवन में कुछ रहा नहीं नहीं से नहीं तो उत्तर वाली कुशी मुक्ति पानी है प्रार्धना और मार्ग दर्शन का सभी ने लाब लिया आईए यहीं पर समाप्त करते हैं कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद कर आईए बाला में भीपकार्धना आईए पानी आईए यहीं तो उत्तर वाल वे तो चार्णी पानी है कर दो उत्तर वाले कर दो ओगा आईए अन्यवाद कि जाए यहीं पानी है